अस्सलाम वालेकुम फूडी फैमिली को खुशामदीद कहती हूँ। RECIPE CURRIES में आज बनाने जा रही हूँ तवे पर केक। किस तरह से बना सकते हैं स्पंजी टी, आप टी टाइम में इसको एंजॉय कर सकते हैं। तो आपने Tutti fruitti Cake बनाने के लिए सबसे पहले एक बाउल लेना है। मिक्सिंग बाउल के अंदर आप ऐड करेंगे egg, one by one egg add करना है, क्योंकि गर्मियाँ को ख़राब ना निकले, इस वजह से आप दो अदद अंडे जो हैं जर्दी और सफ़ेदी दोनों के साथ एक बाउल के अंदर मिक्स कर लेंगे गाइस। उसके बाद आपने जो है इसको अच्छे से आपने जो है बीट, मैं बीटर का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ गाइस, ना ही इसमें ओवन है, तो आपने जो है सिंपली विस्कर की मदद से इस तरह से आपने अच्छे से इसको फेंटना है। इसको चार से पाँच मिनट अच्छे से फेंटिएगा जब तक ये बिल्कुल स्मूथ सा पेस्ट बन जाए। इसके बाद आपने हाफ कप शुगर लेनी, कैस्टर पिसी हुई शुगर, उसके साथ आपने जो ऑयल है वो भी हाफ कप लेना है, यानी दोनों की क्वांटिटी आपने सेम रखनी है। पिसी हुई चीनी और उसके साथ आपने तेल जो है वो भी हाफ कप लेना है। इसके बाद पिसी हुई चीनी जो आपने अंडे का जो अंडे का मिक्सचर जो आपने फेंटा था उसके अंदर थोड़ी थोड़ी करके ऐड करेंगे, एक साथ नहीं ऐड करेंगे, और अच्छे से आप इसको फेंटेंगे। अच्छे से आपने इसको फेंटना है और एक से दो मिनट अच्छे से मिक्स कीजिएगा ताकि तमाम के तमाम चीनी जो है वो अच्छे से घुल जाए, क्योंकि आप इसमें बीटर का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं तो विस्कर की मदद से आपको जो है वो ज़्यादा देर तक फेंटना है। तो आप अच्छे से फेंटिएगा। ये उन लोगों के लिए है जो चाहते हैं कि केक जो है ओवन नहीं है तो किस तरह से बनाएं, तो कोई आपने एक्सक्यूज़ नहीं दे सकते हैं, आप तवे पे बना सकते हैं गाइस। तो आपने Tutti fruitti Cake के लिए उसके बाद जो है आप इसके अंदर ऐड करेंगे बाकी की जो आपने आधा कप पहले जो चीनी ली थी उसमें से हाफ डाली और उसके बाद नेक्स्ट टाइम में फिर दोबारा हाफ डालकर अब जो सारी की सारी चीनी है इसको अगेन आप अच्छे से बीट कर लेंगे। इस तरह से विस्कर की मदद से अच्छे से जो है आपने जो है मिक्स कर लेना है। अच्छे से फेंटेंगे ताकि चीनी और उसका जो अंडे का स्मूथ सा जो है वो इस तरह से बैटर रेडी हो जाए। आपने अच्छे से फेंटना है, चीनी को घोल लेना है, पूरी की पूरी चीनी घुल जानी चाहिए। दानेदार चीनी मत यूज़ कीजिएगा गाइस, फिर क्योंकि वो टाइम लगता है उसको। आपने इस, इसके लिए हमेशा जो है वो कैस्टर शुगर पिसी हुई चीनी इस्तेमाल करनी है, हाफ़ कप होनी चाहिए। इसके बाद जो हाफ़ कप आपने ऑयल लिया था थोड़ा सा पहले ऐड करेंगे उसी अंडे वाले और चीनी वाले मिक्सचर के अंदर। पहले लिक्विड वाला मिक्सचर जो बैटर वो रेडी कर रही हूँ, उसके त-, उसके बाद जो है आप ड्राई इंग्रेडिएंट की तरफ आएंगे गाइस। तो आपने अच्छे से जो है ऑयल को भी इसी तरह से मिक्स करना है और अच्छे से इसको भी आपने विस्कर की मदद से फेंट लेना है अंडे और चीनी वाले मिक्सचर के अंदर। तो आपने इसको एक से दो मिनट अच्छे से फेंटेगा, देखिए मैंने अच्छे से फेंट लिया। उसके बाद जो है बाकी का जो आ, आपका पास ऑयल है थोड़ा थोड़ा करके आपने शामिल करना है और थोड़ा सा वन, वन टीस्पून के करीब छोड़ लीजिएगा, वो मैं बताऊंगी कैसे और कहाँ यूज़ करना है आपने। तो आपने सारा जो ऑयल था उसको अच्छे से जो है आपने इसके अंदर मिक्स किया और मिक्स करके फिर आपने इसको अच्छे से आपने इस तरह से इसको जो है फेंट लेना है। अच्छे से फेंटिएगा ताकि आपका केक जो है फ्लफ़ी और स्मूथ बने। जितना अंडे का बैटर अच्छा फेंटा हुआ होगा उतना आपका केक सॉफ्ट बनेगा और उतना अच्छा फूला हुआ केक बनेगा। सॉफ्ट जिनका हार्ड हो जाता है उसकी वजह ये होती है कि उनका जो अंडे का बैटर है वो अच्छे तरह से फेंटा हुआ नहीं होता। अब जी मैंने अंडे का जो आपके सामने जो है सारा का सारा जो इस तरह से लिक्विड वाला बैटर था वो अच्छे से मैंने फेंट लिया। अब इसको आप एक तरफ रख दीजिएगा और ड्राई इंग्रेडिएंट की तरफ आते हैं। सबसे पहले आपने एक कप भर कर, बड़ा वाला कप फुल फुली भर कर हीप्ड जो है यानी भरा हुआ आपने मैदे का लेना है। उसके अंदर आपने वन टीस्पून आपने इसके अंदर बेकिंग पाउडर ऐड करना है, बेकिंग सोडा नहीं बेकिंग पाउडर ऐड करना है। उसके बाद इसको अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स करके फिर इसको आपने जो जिससे आटा छानते हैं ना उस छन्ने में डालकर अच्छे से इसको छान लेना है। गाइस इस तरह से जो है वो आप छानने में डालकर अच्छे से छान लीजिएगा। तो मैंने इसको एक साइड पे अच्छे से छान लिया ताकि जो मैदा है उसके अंदर अच्छे से बेकिंग पाउडर इवनली डिस्ट्रीब्यूट हो जाए। मीनवाइल मैंने क्या किया, मैंने थोड़ा सा खुश्क मेवा जो सोगी जिसे कहते हैं वो लिया। उसके साथ जो है मैंने मिक्स जो है इस तरह से जेली लिया, जेली मुरब्बा लिया और हाफ कप लिया है। ये दोनों जो है इसमें दो से तीन टेबल स्पून खुश्क मेवा था और आधा कप के करीब इसके अंदर जो है मैंने इसकी जेली मुरब्बा ऐड किया है, ग्रीन और उसके साथ रेड वाला दोनों। उसके अंदर मैंने थोड़ा एक चम्मच भरकर मैदे का डाला है ताकि जो है इसके अंदर जो लिक्विड सा है यानी जो इसके मैंने इसको जो है इसका लिक्विड निकाल दिया था और इसको ये अच्छे से धोकर इसको ड्राई कर लिया ताकि, और इसके बाद जो है गाइस इसके अंदर मैंने ऐड किया है वन टेबल स्पून मैदा। इसके बाद इसको रख देंगे और इसके बाद जो मैंने अंडे वाला बैटर है, अब अगेन जो है अंडे वाले बैटर के अंदर आप इसके अंदर आप ऐड कर देंगे थोड़ा सा मिल्क। मिल्क कितना ऐड करना है आपने, हाफ कप के करीब आपने इसके अंदर दूध ले लेना है, फ्रेश मिल्क लेना है, उबला हुआ नहीं लेना है, रूम टेम्परेचर का दूध लेंगे और आप इसके अंदर शामिल कर देंगे आधा कप। अगर आपको ज़्यादा लगे तो आप जो है स्किप करना चाहते हैं तो कम कर दीजिएगा, लेकिन आप इसके अंदर दूध ऐड करेंगे तो ज़्यादा मज़ेदार और अच्छा सा केक बनेगा। तो आपने जो है इसको अच्छे से आपने अंडे वाला जो है अंडा, चीनी और उसके अलावा जो है आपने अच्छे से तेल इसके अंदर डालकर मिक्स किया था, उसके साथ ही अब आप जो है थोड़ा सा दूध डालकर अच्छे से इसको भी फेंट लेंगे। अच्छे से आपने एक से दो मिनट अच्छे से फेंटना है। फेंट कर दूध को भी अच्छे से फेंट लेने के बाद अब जी ये लिक्विड वाला जो पार्ट है वो रेडी है। और ड्राई इंग्रेडिएंट जो मैंने जो बेकिंग पाउडर के साथ मैदे को छान कर रखा था उसके अंदर आपने ये जो इंग्रेडिएंट जो मैंने उसके अंदर जो है आपने ये लिक्विड वाला जो है बैटर है वो अच्छे से डालना है और थोड़ा थोड़ा करके डालना है विस्कर की मदद से। आप विस्कर चलाते हुए ताकि इसके अंदर लम्स ना बने और आपका बैटर जो है वो सख्त ना हो। और इसको बिल्कुल सॉफ्टली जितना हाथ हल्का चलाएंगे और जितनी फोल्डिंग कम करेंगे उतना ही, यानी फोल्ड कम टाइम तक करना है, सात से आठ फोल्डिंग करेंगे यानी थोड़ी फोल्डिंग में फोल्ड करेंगे उतना केक जो है स्मूथ और सॉफ्ट बनेगा। और स्पंज आपका एकदम जो है वो बिल्कुल ऐसे होगा जैसे सॉफ्ट होता है, बिल्कुल नरम मुलायम होगा। तो आपने इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। मैंने एकदम में बिल्कुल नहीं ऐड कर रही हूँ इसके अंदर अंडे वाला बैटर, तो आपने इसके अंदर थोड़ा थोड़ा करके शामिल करना है ताकि अच्छा सा स्मूथ सा आपका जो है वो सारा का सारा मिक्स करना है और अच्छे से चलाना है विस्कर ताकि जो है आपका जो आपका जो ड्राई इंग्रेडिएंट है वो अच्छे से मिक्स हो जाए, कहीं पे कोई ड्राई इंग्रेडिएंट ना रहे। तो आपने बाउल में अच्छे से इस विस्क को, विस्कर की मदद से अच्छे से मिक्स कर लेना है गाइस। आप चाहें तो स्पैचुला की मदद से, चम्मच की मदद से भी मिक्स कर सकते हैं। सारा का सारा मैंने लिक्विड वाला आखिर में डालकर इसको अगेन जो है मैंने अच्छे से मिक्स कर की करना है ताकि जो है वो अच्छे से मिक्स हो जाए। हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे गाइस और इस तरह से अच्छे से इसका जो है वो विस्कर चलाते हुए बिल्कुल देखें सॉफ्टली मैं इसको मिक्स कर रही हूँ, कोई इसमें जल्दी नहीं है। आप जितना अच्छा इसको मिक्स करेंगे उतना सॉफ्ट आपका स्पंज बनेगा और उतना अच्छा सॉफ्ट खाने में आपका टी टाइम में ये बहुत अच्छा टी टी टाइम में ये Tutti fruitti Cake जो बनेगा गाइस। तो आपने इसको जी अच्छे से दे सकते हैं, कितने स्मूथ इसकी कंसिस्टेंसी दे सकते हैं, इस तरह से होना चाहिए, ना पतला ना ज़्यादा गाढ़ा। तो आप इत, इस जब इस तरह से आपका बैटर हो जाए बिल्कुल इस स्टेज पर अब आपने क्या करना है गाइस, इसको एक से दो मिनट रेस्ट दे देना है। और उसके बाद फिर जो है इसके अंदर जो है आप जो है आपने जो मैदा लगाकर आपने जेली और उसके साथ जो है सोगी मेवा जो था वो रखा था वो इसके अंदर आप ऐड कर देंगे और इसके अंदर ऐड करके इसको फोल्ड कर लेंगे। जो लिक्विड वाला अब आपने जो केक का बैटर तैयार किया है उसके अंदर अच्छे से फोल्ड कर लीजिएगा। अच्छे से फोल्ड कर लेने के बाद गाइस आप अच्छे से देख सकते हैं कि इस तरह से आपने फोल्ड कर लेना है। और ज़्यादा से ज़्यादा मैं बताया कि ज़्यादा चम्मच नहीं चलाएंगे, आप हल्का हल्का जो है वो स्मूथली जो है देखिए बैटर को इस तरह से अब आपने अच्छे से इसको मिक्स करना है। मिक्स कर लेने के बाद गाइस अब आपने क्या करना है गाइस, उसके बाद अब आपका जो बैटर है केक का ये बिल्कुल रेडी है। और इसको अब इसको बाद अब आपने क्या करना है, सबसे पहले जिस पैन के अंदर आपने जो है वो केक रखना है उसके उसके लिए आप सबसे क्या करेंगे, इस तरह से एक बर्तन लेंगे स्टील का, उसमें जो बचा हुआ एक चम्मच का ऑयल था ना बचा था, मैंने वन टीस्पून छोड़ा था, वो इसके अंदर इसके जो बेस में डालकर इस तरह से उसके बाद इस ब्रश की मदद से आप जो है वो अच्छे से पूरे इवनली पूरे ऊपर तक जो है वो ऑयल को अच्छे से लगा देंगे। इस तरह से ब्रश की मदद से आपने लगा देना है। सारा का सारा जो है वो आपने अच्छे से लगा देने के बाद ऑयल को अच्छे से लगाइएगा, ग्रीस कर लीजिएगा अच्छे से। उसके बाद इसके अंदर जिस तरह से बटर पेपर काट कर जिस जिस टाइप का आपका जो बर्तन है, आपका जो आपने जो सांचा लिया है सांचे में बना सकते हैं, तो आपने जो उसी में उसी टाइप का जो है आपने जिसके बेस को देखते हुए आपने कट कर लेना है बटर पेपर और इस तरह से इसके अंदर अच्छे से फिक्स कर लेना है। अच्छे से फिक्स कर लीजिएगा। फिक्स कर लेने के बाद गाइस इसके ऊपर थोड़ा सा मैदा छिड़केंगे ताकि आपका केक चिपके नहीं, तो आप इस पर अच्छे से डस्ट कर लीजिएगा, जस्ट यूँ करके डस्ट कर लीजिएगा। उसके बाद इस जो एक्स्ट्रा मैदा है वो आप इसमें से जो है वो निकाल लीजिएगा। तो अच्छे से इवनली पूरे जो बेस है उसकी नीचे के पैंदा है उसमें अच्छे से मैदा लगाकर उसके बाद अब सारा का सारा जो हमने रेडी किया है केक का मिक्सचर वो सारा इसके अंदर ऐड कर देंगे। अच्छे से आपने सारा का सारा ऐड करना है और अच्छी देख सकते हैं कंसिस्टेंसी इसकी कैसी है, थिक सा बिल्कुल इस तरह से आपने इसके अंदर सारा का सारा जो बैटर था रेडी किया था केक का वो इसके अंदर ऐड करके गाइस अच्छे से ऐड कीजिएगा।
और अब आपने इसको इसके अंदर ऐड करते हुए आपने ये गाइस याद रखना है कि गाइस इसको जो है मैं तवे पे बनाना सिखाऊंगी, आप तवे पे किस तरह से बनाएंगे। तो अब आपने क्या करना है, इसके अंदर अच्छे से इस सारा मिक्सचर डाल लेने के बाद इसके एक से दो मिनट अच्छे से टैप कीजिएगा ताकि इसके अंदर जो एयर बबल्स हैं वो निकल जाएँ। उसके बाद आपने इस तरह से दो दो से तीन बार टैप करने के बाद इसके बाद इसके ऊपर बच, जो बची हुई मैंने आधी डाली थी जो जेलीस थी और मेवा था, अब उसके ऊपर बची हुई जेलीस और उसके बाद मेवा जो था वो इसके ऊपर डालकर अच्छे से फिर तवा पहले गर्म करेंगे। इतना गर्म है गाइस, इसको तीन से चार मिनट अच्छे से गर्म करना है आपने हाई फ्लेम पर। उसके बाद आंच जो है वो बिल्कुल हल्की कर देनी है। उसके बाद हल्की करके इसके ऊपर बैटर रखेंगे, ठीक है, केक वाला बैटर रख के उसके बाद एक एक जो है बड़ा देगचा लेंगे गाइस, उसको भी पहले आप चार से पाँच मिनट अच्छे से फुली गर्म कर लीजिएगा। ऊपर से ये गर्म होना चाहिए। इस तरह से एक बड़ा जब मैंने पतीला लिया है, पतीला देगचा कुछ भी ले सकते हैं, और उस इस तवे पर आपने रख देना है। आपने लो टू मीडियम फ्लेम रखनी है, यानी बिल्कुल हल्की भी नहीं रखनी है और ना ही ज़्यादा गाढ़ी। ये गाइस ऊपर तक हीट आ रही है गाइस, यानी ऊपर से मैंने, यानी ये आपका जो है वो ऊपर वाला देगचा भी गर्म होना चाहिए। फोर्टी फाइव मिनट्स के लिए मैंने इसको रखा। फोर्टी फाइव मिनट्स पर लो टू मीडियम फ्लेम पर रखने के बाद अब इसको मैं जी फोर्टी फाइव मिनट्स के बाद इसका ढक्कन, अब अब ढक्कन तो नहीं मैंने रखा था, ये जो मैंने पतीला रखा था इसको हटा कर देखा तो मेरा केक बिल्कुल जो है वो रेडी है। अब आपने किस तरह से चेक करना है कि आपको वो केक रेडी है कि नहीं। गाइस इतनी मज़ेदार खुशबू आ रही है, खुशबू आना स्टार्ट हो जाएगी। तो फोर्टी फाइव मिनट्स के लिए सिर्फ मैंने बताया मीडियम टू यानी लो टू मीडियम के आपने जो है आंच रखनी है चूल्हे की। और उसके बाद देखने के लिए कि आपका केक डन हो चुका कि नहीं, आपने इसमें अंदर कोई भी आप इस तरह से मैंने चॉपस्टिक की मदद से चेक किया, इस पर कोई मिक्सचर गीला नहीं लगा, इसका मतलब है आपका केक डन है। इतना स्मूथ और इतना सॉफ्ट है। इसको आप जो है वो आप जो है याद रहे कि आपने आपका ऊपर का देगचा भी गर्म करना है और नीचे का तवा भी आपका पहले से हीट अप होना चाहिए। और उसके बाद जो है आप इसको डायरेक्टली रख दीजिएगा। चाहे तो अगर आपको लगे कि आपकी आंच ज़्यादा तेज़ है तो आप इसके ऊपर स्टैंड तवे पर रख कर उसके बाद केक को रख सकते हैं। फोर्टी फाइव मिनट्स के बाद ऐसे मैं इसके नीचे वाला जो मैंने बटर पेपर लगाया था उसको रिमूव कर रही हूँ। ये थोड़ा गर्म है इसलिए थोड़ा निकालते हुए तो मुझे थोड़ी सी परेशानी हो रही थी गाइस। तो आपने क्या करना है, इसको ठंडा होने दीजिएगा। उसके बाद इसको मैं कट करके दिखाती हूँ। मैंने आपको बताया गरम गरम है इसलिए इसको आप ठंडा होने देंगे तो ज़्यादा ज़्यादा जो है वो आपको खाने में अच्छा भी लगेगा और फिर आपकी इसकी ड्रेसिंग भी कर सकते हैं। सो आपने जो है वो छुरी की मदद से इसको कट करना है। इतना स्मूथ कट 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 करते वक्त भी आपको लगेगा, फील होगा कि स्मूथ स्मूथ सा बैटर है। देखिए बिल्कुल ओरिजिनल कलर आया है जो कि आपके आपके केक का जो है वो होना चाहिए जो ओवन में रेडी होता है। इसके बाद गाइस अब आपने इस स्मूथ से केक को आपने जो है ठंडा होने देना है और इसको फिर आपने इंजॉय करना है। टी टाइम में इस Tutti fruitti Cake को ज़रूर इंजॉय करना है। याद रहे कि कुकिंग टाइम जो है इसका 45 मिनट्स होना चाहिए। वीडियो पसंद आई हो तो Like और शेयर ज़रूर करना है और हर रात आठ बजे मेरी वीडियो डेली अपलोड हो रही है, इसको देखें।